अरे गीता, तुम मेरे घर आई ये तो बहुत अच्छी बात है। वास्तव में मुझे इंटरनेट के बारे में कई महत्वपूर्ण बातों को समझने में तुमारी मदद की जरूरत है। देखो गीता, जब मुझे ट्रेन से कहीं जाना होता है, तो मुझे बहुत मुश्किल समय का सामना करना पड़ता है। गंटों इंतजार करना पड़ता है। और उसके बाद फिर फसलों की कीमत पता करने के लिए मुझे सरकारी कारेले में घंटों लंबा उबाव इंतजार करना पड़ता है। अरे चाचा, क्या आपके समस्य यही है? यह जटिल नहीं है। आप वास्तव में ट्रेन टिकेट बुक और साथ ही साथ में फसलों की कीमत पता लगाने के लिए इंटरनेट का उपयोग कर सकते हैं। क्या यह समभव है? क्रिपिया मुझे दिखाओ कि मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ। ठीक है, चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि आप अपने घर से ही फसलों की कीमत कैसे पता कर सकते हैं और रेलवे का टिकेट कैसे बुक कर आ सकते हैं। गीता, यह तो बहुत अच्छा है, मैं घर पर बैट कर फसलों की कीमत पता करने के लिए इंटरनेट का उपयोग कर सकता हूँ। निश्चित रूप से चाचा, यह एक जगह है जहां इंटरनेट भारत के किसानों को बहुत ज्यादा मदद कर सकता है। सच में, मुझे समझाईए, मैं अपने लाब के लिए इंटरनेट का उपयोग कैसे कर सकता हूँ। बेशक चाचा, पहले मैं आपको बता दूँं कि भारत का क्रिशी मंत्राल है किसानों तक पहुँचने के लिए इंटरनेट का उपयोग किस प्रकार कर रहा है। आप देखते हैं कि भारत की 70 प्रतीशत जनसंख्या ग्रामीनी क्षेत्रों में रहती है और क्रिशी और उससे जुड़े अन्य कामों पर निरभर है। इस पोर्टल के माध्यम से किसान थोक उत्पादन के लिए राश्व्यापी बाजार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे लिए तो ये अच्छी खबर है। क्रपिया मुझे दिखाईए कि मैं इस साइट से राज्य के बाजार में चावल के थोक मूलिय कैसे पता कर सकता हूँ। जरूर बस इंचरनों का पालन करो। पहले एजी मार्केट के वेब पेज www.agmarknet.nic.in पर जाएं। यदि आप उत्तर प्रदेश में चावल की कीमत चांचना चाहते हैं। तो प्रदर्शित पेज पर मार्केट बुलेटिन खंड में निर्दिष्ट वस्तु का तिथिवार मूल्य डेट वाइस प्राइज फोर स्पेसिफाइड कमोडिटी लिंक पर क्लिक करें। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा। इस पेज में वर्ष और महीने को चुनें जिसके लिए आप फसल की कीमत करना चाहते हैं। उसके बाद आपको राजे के नाम का चैन करने का विकल्प मिलेगा। सूची में आप उस राजे के नाम का चैन करें जिसकी जानकारी आपको चाहिए। यहां हम उत्तर प्रदेश का चैन करें। राजे का चैन करने पर एक और बॉक्स प्रकट होगा, जिसमें आपको जीन्स, कमोडिटी चैन करें। वस्तूं की सुची में आप राइस चावल पर क्लिक करें. एक बार चावल का चैन कर लेने के बाद सब्मिट बटन पर क्लिक करें. अब आप चुने गए माह की विभिन तारीखों के लिए उत्तर प्रदेश के विभिन क्रिशी बाजार में चावल की कीमतों की एक यदि आप बाजार की सभी चीजों की कीमत जानना चाहते हैं तो आप बुलेटिन खंड के मार्केट वाइज, कमोडिटी वाइज, डेली रिपोर्ट पर क्लिक करें. लिंक पर क्लिक करने पर आपको एक पेज जैसा दिखाया गया है पर ले जाया जाएगा. कैलेंडर से ता सब्मिट बटन पर क्लिक करें. स्क्रीन पर बाजारों की एक सूची दिखाई देगी, जिस बाजार की कीमत जानना चाहते हूं, उस बॉक्स को चेक करें. फिर आप सब्मिट बटन पर क्लिक करें. यदि आप एक से अधिक राजियों का नाम चैन करना चाहते हैं, तो कंट् अब आप मुझे इस साइट का उप्योग करके पंजाब राज्ये में मक्के की फसल का अधितन भाव पता करके दिखाएं। जरूर मुझे कोशिश करने दें। जरूर मुझे कोशिश करने दें। बहुत अच्छी बात है। अब आपने सीख लिया है कि क्रॉप मार्केट में अध्यवदिक भाव कैसे प्राप्त करें। आप वेबसाइट पर उपलब्ध अन्य विकल्पों की तलाश कर सकते हैं। आजकल कई वेबसाइट उपलब्ध हैं जिनके जरीए आप वर्तमान समय के साथ साथ भूतकाल के मौसम के बारे में जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। उनमें से कुछ महत्वपून वेबसाइट हैं www.weatheronline.in और www.weatherforecastmap.com भारत में भूविज्यान मंत्राले के अंतरगत आने वाला मौसम विज्यान विभाग, मौसम संबंधी परिवेक्षनों और मौसम की भविश्यवानी के लिए जिम्मेदार है। संपूर्ण आकडे इसकी वेबसाइट www.imd.gov.in पर सुलब हैं। मैं इस साइट से जानकारी कैसे प्राप्त कर सकता हूँ। आसानी से बस इन चरणों का अनुसरन करो। पहला, एड्रेस बार में वेबसाइट का नाम लिखें। स्क्रीन प्रकट होगी। यदि आप हिंदी भाशा में देखना चाहते हैं तो पेज पर दाई और दिख रहे हिंदी लिंक पर क्लिक करें। यहाँ पर पेज के ऊपर तथा बाई और विभिन जानकारियां दी गई हैं, जिने आप प्राप्त कर सकते हैं। मौसम के बारे में जानने के लिए इंडिया वेधर लिंक पर क्लिक करें और आप वेबसाइट www.indiaweather.gov.in पर पुनह निर्देशित कर दिये जाएंगे। अब डिपार्टमेंटल वेबसाइट्स पर जाने के लिए इस पर टैप दें और फिर अपनी वर्यता के शहर पर क्लिक करें। आप संबंधित वेबसाइट पर पुनह निर्देशित हो जाएंगे। उधाहरन के लिए हम एहमदाबाद राज्य का चैन करेंगे। राचे व्यापी मौसम की जानकारी लेने के लिए स्टेट फॉर्कास्ट लिंक पर क्लिक करें। और साप्ताहिक मौसम की रिपोर्ट डाउनलोड करने के लिए वीकली वेधर रिपोर्ट पर क्लिक करें। स्वेम प्रयास करें. अब आप मुझे इस वेबसाइट से चेनने के अगले मास के मौसम का पुर्वानुमान की जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करके दिखाएं. हाँ, मुझे प्रयास करने दें. इसी प्रकार हूम पेज पर दर्शाय गए लिंकों पर क्लिक करके आप और जानकारी खोच सकते हैं. प्रतेक प्रेश्ण के लिए सही विकल पुचुने. सही है अच्छा प्रयास. सही है अच्छा प्रयास. सही है अच्छा प्रयास. सही है अच्छा प्रयास. गीता, क्या मैं इंटरनेट के द्वारा अपना बिजली वर टेलिफोन के बिल भी भर सकता हूँ? बिल्कुल, इस तरह के बिल आप इंटरनेट के द्वारा पर सकते हैं. मैं दिखाती हूँ कि आप कैसे भर सकते हैं. उप्योगी सेवाएं जैसे बिजली, पानी, गैस और फोन वे सेवाएं हैं जिनका उत्पादन, ववित्रन, स्थापित करना बहुत ही खर्चिला होता है. आजकल दुनिया भर में बहुत सारी एजिन्सियां, पेपर रहित बिलिंग वव इलेक्ट्रोनिक भुकतान की सुविधा उपलब्द कराती हैं. इसने जीवन को बहुत ही आसान बना दिया है, क्योंकि कोई चाहे ऑफिस में हो या घर पर बिलों का भुकतान ऑनलाइन कर सकता है. इलेक्ट्रोनिक भुकतान करने के कुछ फायदे निम्न हैं. यात्रा वलंबी लाइनों के समय की बचत होती है. बिल्क होने की कोई संभावना नहीं रहती. सही नियत तिथी तक बुक्तान किया जा सकता है पूरे 24 घंटे बुक्तान किया जा सकता है बुक्तान करने से पूर्व बिल राशी जांचे बिजली का बुक्तान ओनलाइन करना ज्यादा तर बिजली वितरन कंपनियों के पास बिलों का भुकतान ओनलाइन प्राप्त करने की सुविधा है उदाहरन के लिए यदि आप दिल्ली में रह रहे हैं और BSES राजधानी आपके घर में बिजली सप्लाई कर रही है तो आप BSES राजधानी की वेबसाइट पर जाकर ओनलाइन बिल का भुकतान कर सकते हैं इसी प्रकार संबंधित बिजली वितरन कंपनी की वेबसाइट पर जाकर आप अपने बिजली बिल का भुकतान कर सकते हैं भारत की कुछ बड़ी बिजली वितरन कंपनिया निमन है चलो अब मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि आप B.S.E.S. दिल्ली में आउनलाइन बिजली के बिल का भुकतान कैसे कर सकते हैं पहले B.S.E.S. दिल्ली की वेब साइट www.bsesdilly.com पर जाएं अब पेमिंट आप्शन पर जाएं और ओनलाइन बुकतान करने के लिए डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग का चैन करें निर्देशों को दिहान पूर्वक पढ़ें और विकल्प पेनाओ पर क्लिक करें अब दियेगा इस्थान पर अपना CA नमबर भरें आप अपना CA नमबर अपने बिजली के बिल की कागज प्रती के दाहिने हाथ के उपरी किनारे पर देख सकते हैं फिर गो बटन पर क्लिक करें अब भुकतान प्रिष्ट प्रकट होगा भुकतान के धंग जैसे डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का चैन करें जब आप चैन कर लें तो भुकतान प्रक्रिया का अनुसरन करें नोट यदि आप credit card का chain करते हैं तो आपको अपने credit card का विवरन भरना होगा और बाकी की प्रक्रिया को पूर्ण करना होगा Net banking का chain के जाने की दशा में आपको उस bank का chain करना होगा जिससे आप अपने बिल का भुकतान करना चाहते हैं आपको आपके net banking side पर ले जाया जाएगा जहां पर आपको भुकतान करने के लिए user ID और password भरना होगा दीदी क्या हम mobile phone को भी online recharge कर सकते हैं? हाँ जरूर ऐसा करने के लिए अपने prepaid mobile को recharge करने के लिए बस निम्न पदों का अनुसरन करें पहले recharge it now वेबसाइट पर जाएं अब mobile विकल्प पर क्लिक करें और उपलब्ध विकल्पों में से सेवा प्रदाता का चैन करें इसके बाद अपना mobile नमबर लिखें और continue बटन को दबाएं अब दो विकल्पों में से अपने प्लान के प्रकार का चैन करें और recharge राशी को भरें और फिर continue बटन पर क्लिक करें अब आपके mobile नमबर से संबंधित जानकारी दिखाई देगी इसकी पुष्टी करें और तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चैन करें यदि आप पंजिकरित उप्भोगता है और पंजिकरन नहीं चाहते हैं तो continue as guest विकल्प को दबाएं यदि आप पंजिकरित उप्भोगता हैं तो sign in बटन दबाएं यदि आप पंजिकृत उभोगता नहीं हैं, लेकिन अपना पंजिकरन कराना चाहते हैं, तो रेजिस्टर बटन को दबाएं। यदि आप continue as guest बटन दबाते हैं, तो समीप वर्ती सीन प्रकट होगी। अब अपनी जानकारी दर्ज करें और submit बटन दबाएं। अब भुकतान विकल्पों में से किसी एक का चैन करें। किसी एक विकल्प पर चैन करने के बाद, बैंकों की सूची वाला एक drop-down box प्रकट होगा। उप्योक्त बैंक का चैन करें और continue बटन को दबाएं। अब भुकतान का सारांश प्रकट होगा। पुष्टी करने के पच्षाद, प्रोसीड बटन दबाएं। अब आपको अपने द्वारा चुने गए बैंक के पेमिंट गेटवे पर पुनह निर्देशित कर दिया जाएगा। अपना यूजर नाम व पास्वर्ट का प्रेयोग करके आवश्यक राशी का भुकतान करें। रोहन अब आप www.rechargeitnow.com वेबसाइट का प्रेयोग कर आप स्वेम अपना मुबाइल रेचार्ज करें। बिलकुल दीदी। Step 1. Login to Recharge It Now website Step 2. Select the service provider and enter details Step 3. Select plan type, enter the recharge amount and press Continue button Step 4. Select Continue as Guest Step 5. Enter your mobile details and select payment option Step 6. Select appropriate banks and pay the amount Paytm website का प्रेयोग कर postpaid mobile का बिल भुकतान करना हम Paytm website का प्रेयोग कर postpaid mobile का बिल भर सकते हैं बस इन पदों का अनुसरन करें पहला Paytm website पर जाएं अब बिल पेमेंट्स टाब पर जाएं और अपने postpaid प्रेयोग का संक्षिप्त विब्रन प्रदर्शित होगा Proceed to Pay बटन पर क्लिक करें अब Paytm में Sign In करें यदि आप नए उप्योग करता हैं तो अपना अकाउंट बनाएं और फिर अपना इमेल आईडी अथवा मोबाइल नमबर और Paytm पासवर्ड का प्रेयोग कर Sign In करें अब स्क्रीन पर बाई और दिये गए विकल्पों में से एक का प्रेयोग करते हुए भुकतान करें जब आप भुकतान पूर्ण कर लेंगे आप सफलता पूर्वक अपना मोबाइल नमबर रिचार्ज कर लेंगे हाँ चाचा आप कर सकते हैं मैं आपको दिखाती हूँ कि आप Recharge It Now वेबसाइट का प्रेयोग कर डीटीएज को कैसे रिचार्ज कर सकते हैं पहले www.rechargeitnow.com वेबसाइट पर जाएं यहां ओनलाइन रिचार्ज सेक्षिन के तहत तीन विकल्प दिखेंगे अपना DTH Recharge करने के लिए DTH बटन पर क्लिक करें फिर अपने सर्विस प्रदाता का नाम अंकित करें मालने कि हमने सर्विस प्रदाता के रूप में Tata Sky का चैन किया है अब अपना उभ्भूकता ID नमबर दर्ज करें और Continue बटन पर क्लिक करें अब Tata Sky Plan की सार्ने दिखाई देगी विशिष्ट पैक को सक्रिय करने के लिए Recharge राशी दर्ज करें और फिर Continue बटन को दबाएं अब DTH से संबंधित जानकारी प्रदर्शित होगी इसकी पुष्टी करें और उपलब्ध तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चैन करें यदि आप पंजिकरत उभ्भूकता है और पंजिकरन नहीं चाहते हैं तो Continue as Guest विकल्प को दबाएं यदि आप पंजिकरत उभ्भूकता हैं तो Sign In बटन दबाएं यदि आप पंजिकरत उभ्भूकता नहीं हैं लेकिन अपना पंजिकरन कराना चाहते हैं तो Register बटन को दबाएं यदि आप Continue as Guest बटन दबाते हैं तो सम्मीप वर्तिय स्क्रीन प्रकट होगी अब अपनी जानकारी दर्ज करें और Submit बटन दबाएं अब भुकतान के विकल्पों में से एक का चैन करें किसी एक विकल्प पर चैन करने के बाद बैंकों की सूची वाला एक Drop Down Box प्रकट होगा उप्योक्त बैंक का चैन करें और Continue बटन को दबाएं अब भुकतान का सारांश प्रकट होगा पुष्टी करने के पच्चाथ प्रोसीट बटन दबाएं अब आपको अपने द्वारा चुने गए बैंक के Payment Gateway पर पुनह निर्देशित कर दिया जाएगा अपना यूजर नाम वो पासवर्ट का प्रयोग करके आवश्यक राशी का भुकतान करें मुझे विश्वास है कि अब आप लोगों के लिए अपने बिलों का भुकतान करना और मोबाइल फोन वो केबल टीवी नेटवर्क रिचार्ज करना आसान होगा बेशक दीदी यह बहुत उप्योगी है हाँ गीता यह जानकारी निश्चित रूप से हमारा काफी समय बचाएगी यह बहुत अच्छा है चलो अब दोहराने के लिए एक गतिविधी में भाग लेते हैं प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प पर क्लिक करें सही है अच्छा प्रयास सही नहीं है क्रिप्या पुनह प्रयास करें सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास